हेलो स्टूडेंट, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो student, welcome to our channel Rajarshee classes. So student, today in this video we are going to learn fourth standard EVS chapter number one. The lesson name is going to school. तो इसका फर्स्ट पार्ट जो है हमने ले लिया था, हाँ, और अब ये जो है इसका सेकंड पार्ट है। तो मैंने जैसे आपको फर्स्ट वीडियो में भी बताया था कि ये जो है लुकिंग अराउंड एनवायरमेंटल स्टडीज़ का जो है फर्स्ट चैप्टर जो है हमने शुरू किया है और इसके आगे भी सारे चैप्टर जो है आपको जल्द से जल्द मिल जाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको जो है RAJARSHEE CLASSES को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल बटन कर भी क्लिक करना पड़ेगा, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाएंगे। तो स्टूडेंट शुरू करते हैं लेसन GOING TO SCHOOL का सेकंड पार्ट। तो हमने फर्स्ट पार्ट में GOING TO SCHOOL में जो है ऑल ओवर इंडिया के जो बच्चे हैं, हाँ, इधर हर एक, हर एक एरिया के, हाँ, वो जो है वो कैसे स्कूल में जाते हैं, हम्म, उनको स्कूल में जाने के लिए क्या-क्या कठिनाइयों का सामना जो है वो करना पड़ता है, हाँ, उसके बारे में जो है हमने यहाँ पर जो है, हाँ, देखा था, जिसमें कि हमने बाम्बू ब्रिज का जो है, बाम्बू ब्रिज के बारे में जो है, हाँ, फर्स्ट जो है वीडियो में पढ़ा था, जिसका यूज़ करके बच्चे जो है वो स्कूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो है बहुत रेन होती है और इसीलिए जो है उनको छोटी-छोटी नदियों का सामना जो है करना पड़ता है और इसके लिए वो छोटे-छोटे ब्रिज बना बनाते हैं और उसके ऊपर से जो है उनको जाना पड़ता है। नेक्स्ट जो है हमने ट्रॉली देखा था। ये ट्रॉली का यूज़ करके जो बच्चे स्कूल जाते हैं उसके बारे में जो है हमने देखा था। यहाँ पे दिख रहे हैं आपको वुडन की एक जो ट्रॉली है, इसमें जो है फोर टू फाइव स्टूडेंट जो है एक साथ जो है इस ट्रॉली में बैठते हैं और जो है रिवर क्रॉस करके जो है वो स्कूल जाते हैं। हाँ, ये इतना खतरनाक होता है कि अगर कोई बच्चा अगर गिर जाता है तो वो मर सकता है, लेकिन फिर भी ये जो है इसका यूज़ करके जो है स्कूल जाते हैं। इस तरह ब्रिज के लिए जो है जो रोप यहाँ पर यूज़ किया है, हाँ, उसे उसमें पुले यूज़ किया है। तो पुले का यूज़ करके हम कैसे हमारा वर्क जो है वो इजीली कर सकते हैं, इसके बारे में भी जो है हमने फर्स्ट वीडियो में देखा था। नेक्स्ट जो है हमने सीमेंट ब्रिज के बारे में भी जो है वो देखा, जैसे कि यहाँ पे जो है दिखाया गया है। तो इस सीमेंट ब्रिज में जो है कितने सारे लोग जो है एक साथ क्रॉस कर सकते हैं, वो भी हमने देखा था। और हमने देखा था कि आपके आसपास में जो भी ब्रिज है उसका भी जो है उसके बारे में भी आपको जानकारी देनी थी, वो किससे बना है, उसमें मटेरियल कैसे यूज़ होते हैं, और कितने लोग जो है वो क्रॉस करते हैं, कौन-कौन लोग क्रॉस करते हैं, एनिमल क्रॉस करते हैं क्या, ये सब बातें जो है आपको जो है फर्स्ट वीडियो में हमने पूछी थी। और ये जो ब्रिज है आपके आसपास में है वो ओवर वाटर है, ओवर रोड है, है या माउंटेन के बीच में है, है, तो ये जानकारी जो है आपको बताना था। नेक्स्ट सेकंड वीडियो जो है हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं। Draw a picture of the bridge in your notebook. आपको क्या करना है कि एक ब्रिज का पिक्चर जो है आपको नोटबुक में जो है बनाना है। Do not forget to draw the train, vehicle, animal और people who cross the bridge. और जब भी आप ये ब्रिज बना रहे हो तो आपको ये जो ब्रिज बना रहे हो उसके ऊपर आपको ट्रेन या फिर एनिमल है या फिर व्हीकल है, जो भी पीपल है, ये सब जो है यहाँ पर हमें बनाने हैं। हाँ, जैसे ये पीपल जो है, हाँ, अगर जा रहा है तो हमको पीपल के पिक्चर बनाने हैं, या फिर कोई व्हीकल जा रही है, हाँ, तो व्हीकल बनानी है। वैसे ही जो है अगर कोई गाड़ी जा रही है तो वो गाड़ी बनानी है हमें। तो इस तरह से जो है हमें उस ब्रिज के ऊपर जो है पिक्चर पीपल के भी, लोगों के, एनिमल्स के, व्हीकल्स के जो है वो बनाने हैं। नेक्स्ट जो है यहाँ पर दिया है imagine what difficulties there would be if the bridge was not there. अब अगर ऐसे डिफ़िकल्ट रास्तों पे जो है, रोड पे हो या फिर जहाँ पर रिवर हो, जहाँ से क्रॉस करना होता है, तो ऐसे डिफ़िकल्ट प्लेसेस पे अगर ब्रिज ना हो तो कैसे डिफ़िकल्टीज का सामना करना पड़ता है, इसको इमेजिन करना है आपको, ठीक है। If there is no bridge we would have to cross the river by boat. Hmm? So we would have crossed the river by boat. Hmm? तो हमें जो है वो किससे क्रॉस करना पड़ेगा, रिवर बोट से क्रॉस करना पड़ेगा। हम्म? या आ, या फिर हमें जो है we would have to travel a long distance to cross the river. River को क्रॉस करने के लिए हमको लॉन्ग डिस्टेंस जो है वो चल के जाना पड़ेगा। तो इस तरह से जो है आपको ये आंसर लिखना है। नेक्स्ट जो है तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये केरला जो है, ये एक प्लेस है, हाँ? तो इस केरला में जो है बच्चे जो है वो स्कूल में कैसे जाते हैं, वल्लम से जाते हैं। वल्लम क्या है अब ये, in some part of a Kerala we use a vallam. मतलब केरला के बहुत सारे पार्ट में जो है, हाँ, वल्लम का यूज़ किया जाता है। सम वुडन बोट, ये वल्लम यानी क्या है, ये वुडन की बोट है। हाँ, ये जो दिख रही है ये वुडन की बोट है। टू रीच स्कूल, मतलब इस वल्लम पर बैठ के जो है बच्चे स्कूल जाते हैं। तो आपने बोट तो देखी होगी, उस बोट का यूज़ करके जो है बच्चे जो है वो स्कूल में जाते हैं। Have you seen any other kind of a boat, क्या आपने भी अलग-अलग टाइप के जो बोट्स है वो देखे हैं? तो आपको लिखना है, if you are seen you have to write yes. If अगर आपने नहीं देखा है तो आपको जो है नो लिखना है। तो अगर आपने अलग काइंड की जो अलग प्रकार की अगर बोट देखी है तो आपको क्या लिखना है, यस लिखना है। Yes I have seen the other kind of a boat, ये आंसर जो है आपको लिखना है। Yes, I have seen other kind of boat. अब ये जो बोट है वो कैसे होती है, तो ये भी आपको लिखना है। तो ये बोट जो है अगर आपने देखी है तो जिस तरह से होती है उसके बारे में आपको जो है वो आंसर लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है, can you think of other way by which we can travel on water. तो क्या और भी कोई तरीके होते हैं पानी से ट्रैवल करने के लिए? तो और भी जो है बहुत सारे वेज होते हैं, जैसे we can travel, we can travel on water, water के ऊपर जो है हमें ट्रैवल करने के लिए हम using motor boat, motor boat का भी यूज़ कर सकते हैं हम, और शिप का भी यूज़ कर सकते हैं, और स्ट्रीमर का भी यूज़ कर सकते हैं। स्टीमर जो होता है हाँ, उसका भी यूज़ जो है हम कर सकते हैं, ठीक है। तो बोट के अलावा जो है हम ये भी जो है तरीके अपना सकते हैं। जो है यहाँ पर दिया हुआ है कैमल कार्ट। कैमल कार्ट आपने देखा होगा, ये जो है इस तरह से होती है और ये राजस्थान में हमको ज़्यादातर दिखती है। Have you ever sat in a camel cart और हॉर्स कैरेज एंड वेयर? क्या कभी आप टांगा जो बोलते हैं, टांगे पर बैठे हुए हो? तो अगर बैठे हो तो आपको यस लिखना है। क्या कभी आप कैमल कार्ट में, जो यहाँ पर दिख रहा है, इस कैमल कार्ट में बैठे हो? तो अगर आप राजस्थान से बिलोंग करते हो तो आप जो है बैठे ही हो। पर अगर कोई ट्रैव मतलब घूमने जाता है राजस्थान में वगैरह तो वो भी जो है कैमल कार्ट में जो है बैठा ही होगा। तो इसके बारे में आपको जो है वो यहाँ पर लिखना है। Did you climb on it yourself और did someone help you? अब जब कैमल के ऊपर अगर आप बैठते हो तो क्या कोई आपको चढ़ा कर देता है, उसके ऊपर बिठा कर देता है, या फिर आप खुद होके जो है उस पर बैठते हो? तो अगर आप उसके ऊपर बैठे हो, टांगे के ऊपर बैठे हो या फिर कैमल कार्ट पे बैठे हो, तो कोई ना कोई आपको जो है वो हेल्प करता है उसके ऊपर बैठने के लिए, ठीक है। तो आ, कौन हेल्प, किसने आपको हेल्प किया वो जो है यहाँ पर आपको जो है वो लिखना है। जैसे आपके अंकल होंगे तो आपको अंकल लिखना है, या फादर होंगे तो उनका नाम लिखना है। तो यहाँ पे जो है क्या दिया है, we live in a desert. ये जो है यहाँ पे दिख रहा है कैमल कार्ट, तो ये जो है डेजर्ट वाला पार्ट है। So there is sand all around. तो ये बच्चे जो है वो बोल रहे हैं कि हम जो है डेजर्ट में रहते हैं, जहाँ पे रेत ही रेत होती है और वहाँ पर जो है सभी तरफ रेत होने की वजह से it gets very hot in the day. तो दिन में जो है बहुत ज़्यादा वो जो रेत है वो गर्म होती है। वो ride we ride in a camel cart to reach school. और हम जो है कैमल कार्ट पर बैठ के जो है स्कूल में जाते हैं। जैसे कि ये देख रहे हो आप, ये बच्चे जो है कैमल कार्ट पर बैठ के जो है स्कूल जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो है बताया गया है, ये जो क्वेश्चन मैंने आपको अभी पहले पूछा था। तो अब जो है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, how did you feel riding in the cart. अगर आप कार्ट पर बैठे हो तो आपको जो है कैसे फील हुआ, उसके बारे में आपको बताना है। तो आपने एंजॉय ही किया होगा। So I enjoy the horse carriage ride very much, ये जो है आपको लिखना है। If you are enjoying riding in the cart, so you write there yes I am enjoying that. So also share your experience in the class also. और यही एक्सपीरियंस जो है आपको आपके स्कूल में भी जो है बच्चों को अपने फ्रेंड्स को बताना है, या फिर आप स्कूल में नहीं हो अभी तो घर हो आप में, तो आपके आसपास के फ्रेंड्स जो है उनको बताना है। ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पर दिया हुआ है बुलक कार्ट। बुलक कार्ट तो आपने देखा ही होगा, ज़रूर देखा होगा। हाँ, ये जो है इस तरह से बुलक कार्ट होती है। We ride in our bullock cart going slowly through the green field. हम जो है ये जो बच्चे दिख रहे हैं यहाँ पे, ये बोल रहे हैं कि हम जो है बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं बुलक कार्ट पे। और ये जो बुलक कार्ट है वो स्लोली जो है वो जाता है, और कहाँ से जा रहा है, ग्रीन फील्ड के बीच में से जा रहा है, मतलब हरा भरा खेत है आजू बाजू में, हाँ, वहाँ से जो है ये हमारा कार्ट जो है वो जाता है। If it is too sunny or raining we use our umbrella. और जब बहुत ज़्यादा धूप होती है या फिर रेन होती है तो हम क्या यूज़ करते हैं, अम्ब्रेला यूज़ करते हैं। आप भी जो है छाता यूज़ करते हो जब रेन होती है। तो ये जो है आपको दिख रहा है। अब ये जो बुलक कार्ट है, ये जो बुलक कार्ट है वो कौन आ, आ, लेके जा रहा है, ये जो है दो आ, काऊ जो है आपको दिख रहे हैं, ये काऊ जो है आ, उसको खींचते हैं। ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पे आ, कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं। Do you have bullock carts where you live. तो क्या आ, जहाँ पे आप रहते हो क्या वहाँ पर बुलक कार्ट का यूज़ होता है? तो आपको लिखना है, अगर आपने बुलक कार्ट का यूज़ होते हुए देखा है तो आपको लिखना है यस, या फिर अगर बुलक कार्ट का यूज़ होते हुए आपने नहीं देखा है तो यहाँ पे नो लिखना है। No there are no bullock carts in my area. आपके एरिया में अगर बुलक कार्ट नहीं है तो आपको नो लिखना है। लेकिन अगर आपने कहीं देखा है उसे तो आपको वो लिखना है। अगर आपने उसे टीवी में देखा है या फिर कहीं और विलेजेस में अगर गए हो तो देखा है तो आपको लिखना है। Does it have a roof, क्या उसके ऊपर रूफ होता है, मतलब छत के जैसे, जैसे ये बुलक कार्ट है तो इसके ऊपर जो है ऐसे छत बनाई जाती है, या और यहाँ पे जो है बच्चे बैठते हैं, तो क्या उसके ऊपर रूफ है, ये पूछा है। अगर आपने बुलक कार्ट का, बुलक कार्ट को देखा है, आपके एरिया में यूज़ होता है, तो आपको अगर आप उसके ऊपर स्कूल में जाते हो तो आपको लिखना है कि उसमें रूफ है कि नहीं। अगर है तो यस लिखना है। Some of them have but many don't have a roof. मतलब सम जो ब्रिक, सम जो बुलक कार्ट्स होते हैं उसमें जो है ब्रिक होता है और कुछ में जो है वो रूफ नहीं होता है। तो ये आपको जो है यहाँ पर लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट जो है what kind of a wheel do they have, उसके व्हील्स जो है वो कैसे बने होते हैं। तो ये जो व्हील्स होते हैं बुलक कार्ट के वो किससे बने होते हैं, वुड से बने होते हैं। ऐसे जो व्हील होते हैं उस बुलक कार्ट के तो वो कैसे बने होते हैं, वुड के जो है वो बने होते हैं। तो ये आपको बताना है कि ये जो है वुड से बने होते हैं। तो क्या लिखना है, they have a wheel, they have a wheel made of a wood, made of a wood, wood से बने होते हैं। तो ये आपको यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट जो है यहाँ पर क्या दिया हुआ है, make a drawing of a cart in your notebook. आपको जो है बुलक कार्ट का एक पिक्चर जो है अपने नोटबुक में बनाना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्या दिया है, बाइसिकल राइड दिया हुआ है। हम्म, आपने बाइसिकल तो देखा ही होगा, सबके घर में बाइसिकल होती है। हम्म, तो ये बाइसिकल का राइड जो है, बाइसिकल पे जो भी बच्चे स्कूल जाते हैं, हाँ, उसके बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। हम्म, तो आपने बहुत सारे बच्चों को देखा होगा कि वो जो है इस तरह से बाइसिकल पे जो है स्कूल में जाते हैं। We ride our bicycles on the long road to school. तो ये जो बच्चे लड़कियाँ हैं वो कहाँ क्या कैसे जा रही है, बाइसाइकिल से जो है वो स्कूल के लिए जा रही है। At first girls here did not go to school. तो ये बता रहे हैं कि पहले जो है लड़कियों को जो है स्कूल में ही भेजा नहीं जाता था और, और बाइसिकल से तो वो जाती ही नहीं थी, because it was too far, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा दूर जो है उनको जाना पड़ता था। But now groups of seven to eight girls easily ride even through the difficult road. लेकिन अब जो है सेवन टू एट लड़कियों का ग्रुप जो है वो मिल के जो है लॉन्ग डिस्टेंस भी हो तो भी वो जो है स्कूल में जो है मिल के जो है जाते हैं और डिफ़िकल्ट रोड से भी जो है वो स्कूल में जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है और कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। Can you ride a bicycle, क्या आपने कभी बाईसाइकिल का यूज़ किया है? तो आपने तो किया ही है, हाँ, तो आप जो है इसका आंसर लिख सकते हो। If yes, who taught you to ride, अगर आपने बाईसाइकिल का यूज़ किया है तो आपको वो जो है किसने सिखाया था, तो ये जो है आपको यहाँ पर लिखना। तो यहाँ पे आप आंसर लिख सकते हो। अगर आपके पापा ने आपको पढ़ाया है बाईसाइकिल राइड, तो आप लिख सकते हो my father taught my Taught me to ride bicycle. ठीक है, हम्म, इस तरह से आप इसका आंसर लिख सकते हो। या फिर आपके फ्रेंड ने पढ़ाया है तो my friend taught me to who ride bicycle, ये भी लिख सकते हो। हम्म, तो इस तरह से आपको ये जो है आंसर लिखना है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन और एक दिया है, how many children come on bicycle to your school. आपके स्कूल में जो है कितने बच्चे बाईसाइकिल से आते हैं, हम्म, उसके बारे में आपको यहाँ लिखना है। अगर टेन है, ट्वेंटी है, तो ये आपको जो है यहाँ पर आंसर लिखना है। ठीक है, नेक्स्ट जो है यहाँ पर क्या दिया हुआ है, जुगाड़ के बारे में दिया है। हम्म, तो ये जुगाड़ जो है, जुगाड़ यानी क्या होता है, हाँ, मतलब एक मतलब दो तीन व्हीकल्स को मिला के जो एक व्हीकल तैयार की जाती है, उसे जो है जुगाड़ कहा जाता है। जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये जो है टू व्हीलर है, और ये जो है मतलब छोटा सा आपको दिख रहा है ऑटो जैसे एक जो ये दिख रहा है व्हीकल। तो ये दोनों को मिला के जो है एक व्हीकल, नया व्हीकल तैयार हुआ है, तो इसे क्या कहा जाता है, जुगाड़ कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे दिया है look at our special transport. ये जो है एक स्पेशल ट्रांसपोर्ट है इनका, मतलब एक टू व्हीलर को जो है जोड़ कर जो है ये नया एक व्हीकल जो है बनाया गया है। तो it's sound फटफट फटफट when it runs, जब ये चलती है तो इसका आवाज़ कैसे होता है, फटफट फटफट ऐसे आवाज़ होता है। So it is not something special. The front look like a motorcycle. अब वो सामने वाला पोर्शन जो है आप देख रहे हो, वो कैसे दिख रहा है, मोटरसाइकिल के जैसे दिख रहा है ये। But the carriage at the back is made out of a plank of a wood. और पीछे का जो पोर्शन है वुड, वुडन के प्लैंक से जो है वो बनाया गया है, वुड का यूज़ करके। और फिर यहाँ पे टायर भी लगाए गए हैं। तो अलग तरीके की ये जो व्हीकल है, जिसे क्या कहा जाता है, जुगाड़ कहा जाता है। नेक्स्ट जो है यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं। Do you have such vehicle in your area, क्या ऐसे जुगाड़ टाइप का जो व्हीकल है वो आपके एरिया में भी आपको दिखता है? तो आपको जो है इसके बारे में बताना है। आ, अगर दिखता है तो हाँ कहना है और नहीं तो फिर नो। तो इस टाइप के जुगाड़ जो है वो जो सिटी में वगैरह जो है हमको नहीं दिखने को मिलते हैं, इसीलिए इसका आंसर जो है नो आएगा। तो आगे हम लिख सकते हैं कि this type of a vehicle are not in my area.
इस टाइप का व्हीकल जो है हमारे एरिया में नहीं दिखता है। But other type of jugaad vehicles are there in my area. लेकिन अलग अलग टाइप के, दूसरे टाइप के जो जुगाड़ है, हम्म, वो जो है हमारे एरिया में हमको दिखने को, देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट जो है यहाँ पे what do you call them in your area. तो ये जो अलग अलग टाइप के जो जुगाड़ जो आपके एरिया में दिखते हैं, तो वो जो है उसे आप क्या कहते हो, तो आपको ये जो है यहाँ पर लिखना है। अब आपके एरिया में जो भी ऐसे अलग टाइप के व्हीकल्स जो दिखते हैं उसका नाम जो यूज़ किया जाता है वहाँ पर, वो जो है आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, would you like to ride in something like this. क्या आपने भी कभी ऐसे अलग प्रकार के जो व्हीकल्स होते हैं जुगाड़ टाइप के, तो उसमें जो है आपने राइड की है, तो और क्यों की है, उसके बारे में आपको बताना है यहाँ। अगर आपने इस जुगाड़ टाइप के व्हीकल पे अगर आपने राइड किया है, आप गए हो, तो यहाँ पर आपको यस और नो में आंसर देना है। ठीक है, can you tell why it is called jugaad. क्या आप बता सकते हो कि इसे जुगाड़ क्यों कहा जाता है? तो जुगाड़ क्यों कहा जाता है? Because it is made by putting together part from different vehicles and machine. तो इस में जो है अलग अलग टाइप के व्हीकल्स के पार्ट जो है लगे हुए होते हैं, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? जुगाड़ कहा जाता है। तो क्या आंसर लिखोगे आप यहाँ पर? So because, because it is made by putting together parts from different different vehicles. अलग अलग व्हीकल्स के पार्ट जो है वो, वो मिलकर जो है इसे बनाया जाता है। लाइक जो है टायर, टायर लगाए जाते हैं उसमें। नेक्स्ट जो है इंजन, इंजन लगाया जाता है। वुडन प्लैंक जो है वो लगाया जाता है। हाँ, नेक्स्ट जो है आगे जो है आपको मोटर बाइक दिखा था, तो मोटर बाइक का जो है आगे का पार्ट है।
motor bike. तो इस तरह से जो है इसका आंसर आप लिख सकते हो, because it is made by putting together parts from different vehicles. अलग-अलग, uh, uh, मतलब व्हीकल के पार्ट्स जो है मिलाकर बनाया जाता है। हम्म, जैसे कि टायर्स लगाए जाते हैं, इंजन लगाया जाता है, वुडन प्लैंक लगाया जाता है। देन जो है, हम्म, मोटर बाइक जो है, हाँ, का आगे का पार्ट जो है वो लगाया जाता है। तो इस तरह से ये मिलकर बनाया जाता है, इसीलिए इसे जुगाड़ कहा जाता है। ठीक है। The jugaad has been made by using waste material. अब जुगाड़ जो है, हाँ, वो वेस्ट मटेरियल को जो है, हाँ, मिलाकर बनाया जाता है। हम्म, तो why don't you also try to make something by putting together some waste material. तो आप भी जो है ऐसे वेस्ट मटेरियल से जो है, हाँ, कुछ ना कुछ नया जो है वो बना सकते हो। तो अ, आप भी क्यों ना ट्राई कर सकते, ट्राई करते हो घर में। हम्म, ऐसे ही जो है अलग-अलग, अ, जो वेस्ट मटेरियल होता है उसको वो मिलाकर जो है एक नई चीज़ जो है बनाने की आपको कोशिश करनी है। ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पर दिया है, can you think of a places where none of this vehicles can reach. क्या आपको ऐसे भी कुछ प्लेसेस मालूम है जहाँ पर कोई व्हीकल जो है वो नहीं जाती है? हम्म, तो अगर आपको ऐसे प्लेसेस मालूम है, हैं, तो उसके नाम जो है, हम्म, आपको बताने हैं। हम्म, तो बहुत सारे ऐसे विलेजेस हैं, डीप विलेजेस जो है, जहाँ पर जो है कोई व्हीकल जाता नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं जो अगर हमें पता है तो हमको जो है उसके नाम जो है वो लिखने हैं। ठीक है। तो स्टूडेंट यहाँ पे जो है हम इसके सेकंड पार्ट को जो है वो ख़त्म करते हैं। और इसके आगे का जो ये पार्ट है, वो हम जो है वो वीडियो, मतलब इसका थर्ड वीडियो जो है वो बनाएंगे। ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको यहाँ तक का पार्ट जो है वो समझ में आ चुका होगा। सो स्टूडेंट, अगर आप वीडियो समझ में आया है और अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल बटन पर भी क्लिक करना मत भूलना, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन आगे के आने वाले सभी लेसन जो है वो जल्द से जल्द उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। So thank you for watching this video. Have a nice day.